हेलो फ्रंट्स वेलकम तो इंस्प्रेशन आई-एस डेले निवीज अनलीसिस तुड़े इस थर्ड जैनवरी ट्वेटी फॉर एंड वी आर्टिकल्स ऑफ हिंदू, इंडियन एक्स्प्रेस, पीई-बी एंड आसाम ट्रेवल इसको इंडिया का आई-टॉम भी बोला रहता है, सेकंड है सर्णा रिलिजिन जो एक फॉरस रिच्वल्स है, फॉरस कंसर्वेशन रिच्वल्स के पर बेस्ट हो और यह अपके एक नए रिलिजिस कोड को लेकर अब प्रोटेस्ट कर रहे हैं, थार्ट जो है, वी एर इसको इंडिया का आई-टॉम भी बोलाया था, इसको इसको टेस्ट किया गया था, और देखा यह गया था, कि यह चार टार्गेट को इसको इंडिया का आज आई-टॉम भी बोलाया था, इसको आप लोग को मालू हो का यह इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम है, जो बेसिकली यह प्रोटेक्ट करता है किसी भी तरह के जो छोटे-मोटे रॉकेट्स वगरा जो होता है ना जो पैलेस्टीन या उस रिजन से हा और यह एक तरह सा आप क्या सकते हैं कि इसराइल का यह लाइफ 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 लाइन अप्रोटेक्शन एक शील्ड है जो प्रोटेक्ट करता है पुरे इसराइल को, I don't know, so उसी के तरस पर हमारा आकाश, that is surface-to-air missile, आकाश मिसाल सिस्टम जो है, it is basically developed by DRDO, और प्रोडू लगभग 100 meters to 20 km, मतलब 100 से लेके 20 km के रेंज में यह टागेट कर सकता है, मतलब हाइट रहा देखा जातो, and in service with the Indian Army and the Indian Air Force, दोनों इसको यूज़ करती है, comparison देखा जाए, अगर इसराइल का Iron Dome से, तो अकाश is often compared to Israel's Iron Dome, due to its ability to intercept UAV, मतलब UAV को यह intercept कर सकता है, smaller projectiles, helicopters and aircraft, जबकि, while similar to the Iron Dome, अकाश is primarily designed for defense against larger radial threats like aircraft, rather than small rockets, तो हम लोग small rockets को तो नहीं, बढ़ हम लोग aircraft को टार्गेट करने के लिए इसको बनाए है, क्योंकि, इंडिया में small rockets launch करना यह थोड़ा चोटे मोटे, इसराइल जैसा नहीं है हमारा condition, हमारी situation, हमारी geographical conditions है, वो अलग है इसराइल से, तो हमें चोटे नहीं, हमें बड़े जो aircraft है, उसको टार्गेट करने वाला जाथा useful है, ना कि यह चोटे वाले rockets, सब्सक्राइब है, तो समस्ते डिटेल में, देखें, सर्ना जो है, यह एक तरह का indigenous religious faith है, यह predominantly छोटे नागपूर प्लेटीव के रिजन में यह लोग रहते, और सर्ना बिसिकली अगर देखा लिए तो इसको मतलब groups होता है, forest वगरा groups, and it is related to the salt tracer, and it is found in, यह normally जो प्रैक्टिस किया आता है, यह जारख है, Odisha, West Bengal, Bihar, Chhattisgarh, and smaller number in Assam, Assam में भी कुछ लोग है, basically migrants, workers या laborers हैं, जो tea state में काम करते हैं, तो वो Assam में हो गए, सेम बिद पंजाब अलसो, जो वहां बर, राइस ग्रोइंग या वीट ग्रोइंग के लिए जो जाते हैं, यह लोगे तब मतलब पते हैं, तो यह कुछ रीजिन हैं, जहां पर यह सार्ना रिलिजिन आपको मिलेंगे, और संथाल के बहुत सार्ना रिलिजिन आपको मिलेंगे, अब जानते हों के अपको, नेक्स सार्ना कोड रेजलुशन फुआ था, 2020 में, और जहारखंड असेंबली इसको पास किया था, पास्ट एस्ट एस्ट एस्टेबल आपको देखा जाए, तो सार्ना को एक सेपरेट रिलिजिन का दरजा देने के लिए जहारखंड असेंबली म अब जानते हैं, अब करम है, वर्षिप आप देखा जाए तो नेचर नेचर वर्षिप और ये ट्राइब्स जो होते हैं, जिनके जो रिलिजिन्स है, वो आम तोरपे नेचर वर्षिप में ही है, आप इतर नौर्थ इस में भी चले आई है, तो लगबग वैसा ही है, यह ल वर्षिए इस संभाब्स को नेचर वर्षिप में ही है, तो वर्षिप आप संभर्षिप और इस नेचर स्विजिन्स को, निच्टम अपनर नीज है, वो है सनो लेपर से रिएटेड एंड रिस्द ने उसको अपना नेशनाल सिंबल खुशती है और कोई यह दिख रहा होंगे प्रेसिदेंट अफ किर्गिस्तान और यह दिक्लियर दिस समझते हैं लोग सुनोले पड़ के बारते हैं तो हैपिटेट इनका जो है मौटिनिस रीजन में होते हैं बहुत ही शर्मिते जानवार हो प्रेसिदेंट इंडिया के इंडिया के इंडिया के इंडिया के फ्रस्क बार में तो यह फ्लैक्षिप स्पीचिज और इंडियूअ का सुच्पाइज और कमेंन्ब outta 3 प poured Krallion के इंडिया मा आप सकते हैं रहा हनारे में अप्रुए स्क्राक्षप्री में अलइन है Gosh 1 प्राइक फॉल्डियां को भीजक्षिप स्पीस के इंडियाथ अब फॉलध वो निंसरी इंडियों नेिसवे आइट है इंड तो उसके अंदर भी इसको डाल कर रखा गया conservation breeding एड पनवाजी नाइडू हिमालियन जोलोजिकल पार्क तो वहां पर इनके conservation और conservation breeding वगएरा चल रही है तो देट इस रिगार्डिंग था स्नौ लेपड चलिए लास्ट अपना निवस है वह है आपका और यह एक ऐसा incidence है जैसे कि आपको आपको मालूम होगा और लगभग वैसा ही कुछ incidence था बट इनका कुछ इस्ट्री में इनका नामों निशन में इसके बारे में समझा जाए तो खरसावन क्या था और यह सबसी यूनिक बात यह है कि हमारे आजादी के बाद हुआ था यह खर जाशने लोग मना रहे थे और समय इतने बड़े कांड वे थे इसका कोई आज कहीं इदिहास ही नहीं है शिवाए इस आपके पत्थर के खरसावन हां कि था क्या हुआ क्या था अच्छली में अगर समझा जाए तो अब जब सिंस अ क्रिशन आप बिहार और सा बिहार और सा गजब क्रिशन होगा था प्रोविंसी 1912 1912 तो वहां पर एक आदिवासी रिजन थे और वो चाह था है कि वो सप्रेट सेट बने क्यों कि कि बिकास्ट थे थिंग थे विनीक कल्चर एंड ग्रिवेंस तो वहां थे वांट तो बीकम ए सेपरेट स्टीट इन दिस्टिवांड गेंट मोमेंटम हो दिरे दिरे इस तरह की दिमांड होते है न वह बढ़ता गया और साइमन कमिशन एकनोलोजी भी किया था इस्टिंग साइमन कमिशन नहीं कहा था कि ठीक है यह दिस्टिंग नेचर है नाइटिंटिंटिंट इसको अपना समयती भी दिया था उसके बाद नाइटिंटिंधियत में हुआ कि आदिवासी महासभा हुआ और उसका जैपाल सिंग मॉंडडा उसके प्रमिनेंट लेडर थे और 1947 में एक प्रिंसली स्टेट इस सिंगिएंट ओडिया स्विकिंग पोपलेशन मतलब आपके ओडिया स्विकिंग पेपोपलेशन जो कुछ थी देडिए टो जॉइन ओरिविशा दिटीं इंडिया प्रिंसली स्टेट मतलब आप समझ सकते कि 1947 में खर्सावान बेजन में कुछ में थे और वो डिसाइड के कि देविल वहां तो जॉइन विद ओडिशा ओडिशा जॉइन करने का लिए राजी हो गया दूरिंग इंडिया स्टेट इंडिया का प्रिंसली स्टेट इंटेट इंटेशन चल बहा था अब बहुत सारे आदिवाशी कम्मुनिटी उसको अपो सब्सक्राइब करने के लिए और क्लाउड इतनी बड़ी थी और इतना इंवारमेंट हो गया था कि उसके चलते हुआ कि मिलिटरी पुलिस को मतलब फायर करना पड़ा और जिसके चलते बहुत लोग मारे थे इक्जाक नंबर कितने लोग मारे थे अभी इसके कोई रिकॉर् आप क्योंकि बोडिस को वहीं पासी के जंगल में जैसे घायलत को एसी छोड़ दिया था कोई ट्रेट्मेंट के ट्रीक्मेंट भी नहीं थी और बहुत लोग मर चुके थे उनको वेल गंदर तफना दिया गया तो बचपास एक्जाक्ट फीगर क्या है वो किसी को नहीं माल तो हमारे आजादी के बाद ये एक तरह का धब्बा है हमारे पूरे मतलब इंडियन हिस्टे कंदर में जहां पर एक कितने बड़े इंसिदेंस को पूरी तरह से मतब्दफन कर दिया गया इसके याद में एक तरह का आपको इस्टोन दिख रहा होगा यह बनाया गया तो तो अग्याद एफ एक डिली नीज अनलीस आज के लिए इतना ही यह जो आप देखने के लिए आप हुआरे पेज को लाइप फोलो कर सकते जैसे के पेस्टू कि इंस्टाराम और यूटूब र अब च्रू बोट और भी स्टैक्स आप प्रफ्तिस आफ में इंस से इंटा रखने है तो तो यूटिंग डिली आप मीशिंटा कि ज़ूत सकते हैं लूट बाल ने भी चाहर, कि अग्या तो झासटी कि लूट और जा पर द्टारें इस जोड आय मेंसे जोड लूट